दोस्तो आज हम सीखने वाले हैं प्ले स्टोर पर लॉक कैसे लगाते हैं अगर आपके घर में चोटे बच्चे हैं प्ले स्टोर से फालतु की एप्स फालतु के गेम्स डाउनलोड कर लेते हैं ऐसे में अगर आप play store पर lock लगा देंगे तो कोई भी play store को open नहीं कर पाएगा, कोई भी app और game download नहीं कर पाएगा इसके लिए आपको कोई भी app download नहीं करना है, आपको अपने mobile की settings में आना है यहाँ पर आपको नीचे आना है, आपको एक setting मिलेगी privacy, आपको privacy setting को open कर लेना है अब यहाँ पर दोस्तो आपको app lock की setting मिल जाएगी, अगर आपको इस तरह से setting नहीं मिल रही है तो आपको back आना है यहाँ पर आपको एक setting मिलीगी apps आपको इससे open करना है तो यहाँ पर उपर में या नीचे में आपको app lock की setting मिल जाएगी अगर आपको यहाँ पर भी app lock की setting नहीं मिल रही है तो उपर में आपको search bar में दोस्तो search कर लेना है app lock तो आपको दोस्तो एपलॉग की setting ओपर ही मिल जाएगी। इस तरह से आप अपने मोबाइल में एपलॉग की setting को धूंड सकते हैं। तो मेरे फोन में एपलॉग की setting प्राइविसी setting में है, तो मैं प्राइविसी setting को open कर लेता हूं। अब यहाँ पर आपको जैसी app lock की setting मिल जेगी आपको app lock की setting को open कर लेना है अब यहाँ पर आपको app lock की setting को on करना है on करने पर यहाँ पर आपको एक settings का option दिखाई देगा यहाँ पर आपको अपना password set कर देना है तो आपको यहाँ पर settings पर click करना है अब यहाँ पर आप PIN Password लगा सकते हैं या पैटन लोग भी लगा सकते हैं अगर आप कोई दूसरा लोग लगाना चाहते है यहाँ पर आपको Option मिलता है Use a Different Password Type आप इस पर किलिक करेंगे यहाँ पर आप 4 digits का Password बना सकते हैं और भी आपको option मिलते हैं यहाँ पर अगर आप यहाँ पर pattern lock लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर pattern पर click करना है और आपको यहाँ पर अपना lock set कर लेना है फिर से आपको एक बार verify कर लेना है अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक question का answer दे देना है यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं जो भी आप लिख रहे हैं आपको से याद रखना है अगर future में आप password भूल जाते हैं तो आप इसके जरीए उसे recover कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर आपको उपर में नाम लिख लेना है पहले यहाँ पर जवाब दे देना है और उपर में आपको right के निशान पर click कर देना है तो app lock की setting open हो जाएगी यहाँ से app lock की setting on भी हो जाएगी अब यहाँ पर दोस्तों आपके mobile की सभी apps आपको दिखाई देगी अगर आपको play store पर lock लगाना है तो आपको यहाँ पर option मिल जाएगा google play store play store के सामने जो setting बंद है आपको इसे च click करना है जितनी भी app पर आपने lock लगाया है वो apps यहाँ पर दिखाई दीगी गेम पर भी आप यहाँ पर lock लगा सकते हैं यहाँ पर ओपर में दोस्तों आपको setting का icon मिलेगा इस पर आप click करेंगे यहाँ पर privacy password पर click करके यहाँ से आप password को change कर सकते हैं यहाँ से आप app lock को ब पर नहीं हो रहा है Instagram पर भी हमने lock लगाया है आप देखेंगे तो इस तरह से दोस्तों आप play store पर lock लगा सकते हैं ठीक है अब बात करते हैं आपने lock तो set कर दिया है अगर आपको lock को हटाना है lock को बंद करना है तो कैसे बंद करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपको आना है प्राइवेसी सेटिंग में यहाँ पर आना है एप लॉक सेटिंग में यहाँ पर आपको अपना lock डाल देना है जो setting on की इसे यहाँ से off कर देना है सेटिंग ऑफ करने के बाद सभी एप से lock हट जाएगा बंद हो जाएगा लिकिन अगर आप किसी एक app से lock हटाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर locket वाले section में आ जाना है जिस app से आप lock हटाना चाहते हैं उसके सामने setting को बंद कर देना है तो दोस्तो उस पर से lock हट जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को subscribe जरूर करना